प्रेम से कहिए जय जय श्री राधे। आज की इस वीडियो में हम भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी, जिसे परिवर्तनी एकादशी के नाम से जाना जाता है, इसके विषय पर चर्चा करेंगे। परिवर्तनी एकादशी को जल झूलनी एकादशी, डोल ग्यारस या वामन एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। भाद्रपद मास की एकादशी बहुत ही महत्वपूर्ण है। कहा जाता है कि चार महीने के लिए योग निद्रा में गए भगवान विष्णु आज के दिन करवट लेते हैं, इसीलिए सभी देवी देवता भी भगवान विष्णु की आज के दिन पूजा करते हैं। जो लोग भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, भगवान कृष्ण की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, उन्हें परिवर्तनी एकादशी का व्रत और पूजा अवश्य ही करना चाहिए। आज हम जानेंगे कि परिवर्तनी एकादशी का व्रत किस दिन किया जाएगा, पारण हम कब करेंगे, पूजा का शुभ समय क्या रहेगा। तो देखिए, पंचांग में तिथि भेद होने के कारण इस बार भी एकादशी का व्रत दो दिन किया जाएगा। 6 सितंबर यानी मंगलवार और 7 सितंबर यानी बुधवार, दोनों दिन ही परिवर्तनी एकादशी का व्रत किया जाएगा। पहले दिन गृहस्थ लोग व्रत करेंगे और दूसरे दिन वैष्णव लोग और संत लोग व्रत करेंगे। एकादशी तिथि का आरंभ होगा 6 सितंबर यानी मंगलवार सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट पर, जिसका समापन होगा अगले दिन 7 सितंबर यानी बुधवार की सुबह तीन बजकर चार मिनट पर। जो लोग 6 सितंबर यानी मंगलवार को व्रत कर रहे हैं, वे 7 सितंबर को व्रत का पारण करेंगे और पारण का समय रहेगा सुबह आठ बजकर उन्नीस मिनट से आठ बजकर तैंतीस मिनट के बीच। आठ बजकर उन्नीस मिनट से पहले आप पारण ना करें, क्योंकि आठ बजकर उन्नीस मिनट से पहले हरिवासर का समय है। हरिवासर समाप्त होने के बाद ही एकादशी व्रत का पारण करना चाहिए। हरिवासर में अगर एकादशी व्रत का पारण करते हैं तो हमारा एकादशी का व्रत नहीं लगता है, व्रत खंडित हो जाता है। इसीलिए व्रत का पारण करने के लिए हरिवासर समाप्त होने का इंतजार करना चाहिए। तो आठ बजकर उन्नीस मिनट पर हरिवासर समाप्त हो जाएगा, उसके बाद आप व्रत का पारण कर सकते हैं। बात करते हैं उन लोगों की जो सात सितंबर को व्रत कर रहे हैं। जो सात सितंबर को परिवर्तनी एकादशी का व्रत करेंगे, वे व्रत का पारण अगले दिन यानी आठ सितंबर गुरुवार की सुबह करेंगे, जिसका समय रहेगा सुबह छह बजकर दो मिनट से आठ बजकर तैंतीस मिनट के बीच। अब बात करते हैं पूजा के शुभ मुहूर्त के बारे में। जो लोग 6 सितंबर यानी मंगलवार को एकादशी का व्रत करेंगे, उनके लिए राहु काल का समय रहेगा दोपहर तीन बजे से साढ़े चार बजे के बीच। तो आप इस समय को छोड़कर पूरे दिन में किसी भी समय एकादशी की व्रत और पूजा कर सकते हैं। लेकिन जो लोग बुधवार को व्रत करेंगे, उनके लिए समय रहेगा दोपहर बारह बजे से डेढ़ बजे के बीच। दोपहर बारह बजे से डेढ़ बजे के बीच राहु काल का समय है, इस समय में आप पूजा ना करें। इसके अलावा पूरे दिन में आप किसी भी समय पूजा कर सकते हैं। जब इस तरह से दो दिन की एकादशी होती है, तब लोगों के मन में एक संदेह आता है कि हमें क्या करना चाहिए, किस दिन का व्रत करना चाहिए, किस दिन की दशमी माननी चाहिए, किस दिन के व्रत के नियमों का पालन करना चाहिए। तो देखिए, अगर आप 6 सितंबर को व्रत कर रहे हैं तो आप 5 सितंबर को दशमी के नियमों का पालन करेंगे, और अगर आप 7 सितंबर को व्रत कर रहे हैं तो आपको 6 सितंबर को दशमी के नियमों का पालन करना चाहिए। जिस दिन हम व्रत करते हैं उसी दिन को हम एकादशी मानते हैं और उससे पहले दिन को दशमी के नियमों का पालन करते हैं और उससे अगले दिन हम पारण करते हैं।
6 सितंबर को सुबह से ही एकादशी तिथि होने के कारण अधिकतर लोग इसी दिन का व्रत करेंगे, जबकि जो लोग केवल द्वादशी मिश्रित एकादशी का ही व्रत करते हैं वो लोग 7 सितंबर को व्रत करेंगे। तो ऐसा नहीं है कि अगर आप 6 सितंबर को व्रत कर लेंगे तो आपका व्रत नहीं लगेगा या आपने कोई बहुत बड़ा पाप कर लिया, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप दोनों दिन में से किसी भी दिन का व्रत कर सकते हैं। जब इस तरह की स्थिति बनती है तो एक और प्रश्न है जो लोगों के मन में आता है कि हम तुलसी दल किस दिन तोड़ें, क्योंकि तुलसी दल एकादशी वाले दिन नहीं तोड़े जाते हैं और भगवान की पूजा के लिए तुलसी दल चाहिए। तो देखिए, अगर आप 6 सितंबर को व्रत कर रहे हैं तो आप 5 सितंबर को दशमी के नियमों का पालन करेंगे, तो उसी दिन आप तुलसी दल तोड़कर रख सकते हैं। अगर आप 7 सितंबर को व्रत कर रहे हैं तो आप 6 सितंबर को दशमी के नियमों का पालन करेंगे तो आप उस दिन भी तुलसी दल तोड़ सकते हैं। लेकिन अगर आप एकादशी तिथि लगने के बाद तुलसी दल नहीं तोड़ना चाहते हैं तो आप सोमवार यानी 5 सितंबर को भी तुलसी दल तोड़कर रख सकते हैं। एक बार तोड़े गए तुलसी दल 11 दिनों तक बासी नहीं माने जाते। आप बहुत सारे तुलसी दल एक बार तोड़कर रख लीजिए और उन्हें 11 दिनों तक आप भगवान की पूजा में, भोग आदि में प्रयोग कर सकते हैं। Parivartini ekadashi पर पूजा कैसे करनी है, क्या कुछ विशेष करना है, क्या भोग भगवान को लगाना है, एकादशी व्रत की कथा, ये मैं आपको आगे आने वाली वीडियो में बताती रहूँगी। आज के लिए इतना ही। प्रेम से कहिए जय जय श्री राधे।